Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं NEET 2020 phase 2 के क्वेश्चंस Biology से, जो कि आपका 14 अक्टूबर को एग्जाम हुआ था। उसमें हम chapterwise questions के आंसर बताएंगे, वो भी ncert की लाइन टू लाइन और वर्ड टू वर्ड की ncert की किस लाइन और किस वर्ड से वो क्वेश्चन आए हुए हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम class 11th की जो फर्स्ट यूनिट है, जिसके अंदर हमारे पास 4 चैप्टर आते हैं, the living world, Biological Classification, Plant Kingdom और Animal Kingdom, इनके क्वेश्चंस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको ऐसे यूनिट वाइज जो है वो लेक्चर के अंदर मिलता रहेगा। ओके, अगर आपने फेज 1 वाले क्वेश्चन नहीं देखे हैं, जो NEET 2020 phase 1 हुआ था 13 सितंबर को, उसमें भी हम ncert की line to line word to word जो वो आंसर बता चुके हैं, तो आप उसके लिए आई बटन में प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो द लिविंग वर्ल्ड जो चैप्टर था उससे एक भी क्वेश्चन ना तो फेज 1 में आया था ना ही फेज 2 में आया था। तो यहाँ पर हमारा डायरेक्ट जो स्टार्ट होगा वो होगा Biological Classification से। Biological Classification से फेज 2 में केवल 1 क्वेश्चन आया हुआ है। Which of the following is incorrect about cyanobacteria, यानी कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है साइनोबैक्टीरिया के लिए। ऑप्शन देख लेते हैं। They lack heterocyst, they often form blooms in polluted water bodies, they have chlorophyll A similar to green plants and they are photoautotrophs. तो साइनोबैक्टीरिया के लिए हमें इनकरेक्ट पूछा गया है। तो जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं उनके पास हेट्रोसिस्ट प्रेजेंट होते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए, बट यहाँ पे लिखा है दे लेक हेट्रोसिस्ट, जो कि ये बिल्कुल इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, यहाँ पर इसका आंसर ncert के अंदर जो you bacteria है वहां पर आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है the cyanobacteria also refer to as blue green algae have chlorophyll A similar to green plants, यानी साइनोबैक्टीरिया के पास क्लोरोफिल ए होता है जो कि ग्रीन प्लांट्स के पास होता है, वो तो करेक्ट हो गया। एंड आर फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोप, तो यहाँ पर ये फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोप भी होती है, यानी फोटो ऑटोट्रोप होते हैं। The cyanobacteria are unicellular, colonial और फिलामेंटस, फ्रेश वाटर, मेराइन और terrestrial algae. The colonies are generally surrounded by gelatinous sheath, they often form blooms in polluted water bodies. तो यहाँ पर ये भी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो गया कि यहाँ पर जो साइनोबैक्टीरिया होती है वो ऑफन जो है ब्लूम्स बनाती है पोल्यूटेड वाटर बॉडीज के अंदर। Okay, some of these organism can fix atmospheric nitrogen in specialised cells called heterocyst. तो यहाँ पे जो है वो हेट्रोसिस्ट होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करने के लिए, जैसे नोस्टोक और एनाबेना जो आपकी साइनोबैक्टीरिया है उनके अंदर ये मिलेगा। और यहाँ पर देखिए डायग्राम में भी लिखा हुआ है हेट्रोसिस्ट, और ये a filamentous blue green algae Nostoc का एग्जाम्पल भी दिया हुआ है। तो हेट्रोसिस्ट यहाँ पर प्रेजेंट होता है, ncert ने साफ साफ लिखा है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है वो है Plant Kingdom. इस चैप्टर से टोटल 3 क्वेश्चन आए हुए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है phycoerythrin is the major pigment in, यानी जो फाइकोइराइथ्रिन पिगमेंट है वो किसके अंदर मिलेगा, blue green algae, green algae, brown algae या फिर रेड एल्गी। तो हमारा बहुत ही आसानी से जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा रेड एल्गी। रेड एल्गी के अंदर आर फाइकोइराइथ्रिन पिगमेंट होता है, जिसकी वजह से वो रेड अपीयरेंस उसका होता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है रोडोफाइसी के अंदर, ncert के अंदर the member of the Rhodophyceae are commonly called red algae, Because of the predominance of the red pigment R phycoerythrin in their body. तो यहाँ पर इनको रेड एल्गी इसीलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर इनके पास एक रेड पिगमेंट होता है जिसको बोलते हैं आर फाइकोइराइथ्रिन। इसके अलावा देखिए टेबल में भी लिखा हुआ है रोडोफाइसी रेड एल्गी, यहाँ पर मेजर पिगमेंट के अंदर भी लिखा हुआ है chlorophyll A D and phycoerythrin. तो दो दो जगह यहाँ पर ये फाइकोइराइथ्रिन के बारे में लिखा हुआ है, रेड एल्गी के अंदर ये प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, male and female gametophyte do not have an independent free living existence. यानी इनमें से कौन ऐसा है जहां पर मेल और फीमेल गेमेटोफाइट जो बिल्कुल फ्री लिविंग नहीं होते, इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं। Algae, angiosperm, bryophyte and pteridophyte. तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर आएगा एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म के अंदर मेल और फीमेल गेमेटोफाइट जो होते हैं वो फ्री लिविंग नहीं होते, वो स्पोरोफाइट के ऊपर डिपेंड करते हैं, जबकि एल्गी, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट के अंदर बिल्कुल वो फ्री लिविंग होते हैं। ओके, देखिए सबसे पहले तो पेज नंबर 39 जो है यहाँ पर भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, unlike Bryophyta and Pteridophyta in gymnosperm the male and female gametophyte do not have independent free living existence. इसका मतलब ये क्या कह रहा है कि जैसे ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के अंदर मेल और फीमेल गेमेटोफाइट बिल्कुल फ्री होते हैं, जिम्नोस्पर्म में ऐसा नहीं होता है। Unlike Bryophyta and Pteridophyta in gymnosperm the male and female gametophyte do not have independent free living existence. इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के अंदर तो फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस होता है गेमेटोफाइट का, मेल और फीमेल दोनों का। तो ये तो यहाँ से हमारा क्लियर हो जाता है कि ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के अंदर हमें देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए आगे लिखा है plant life cycle and alternation of generation के अंदर यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं, देखिए जो फर्स्ट है यहाँ पर अलग अलग लाइफ साइकिल है, हैप्लोन्टिक, डिप्लोन्टिक और हैप्लोडिप्लोन्टिक। यहाँ पर आप देख सकते हो the haploid spores divide mitotically and form an gametophyte. The dominant photosynthetic phase in such plant is the free living gametophyte. यहाँ पर जो है वो फ्री लिविंग गेमेटोफाइट होता है। This kind of life cycle is termed as haplontic. Many algae such as Volvox, Spirogyra and some species as Chlamydomonas represent this pattern. यानी इसका मतलब क्या है कि जो एल्गी है उसके अंदर भी बिल्कुल फ्री लिविंग आपको गेमेटोफाइट देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और एल्गी के अंदर बिल्कुल फ्री लिविंग जो है वो गेमेटोफाइट देखने को मिल जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, which of the following statement is incorrect about gymnosperm. यानी कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट है जिम्नोस्पर्म के लिए। Male and female gametophyte are free living, most of them have narrow leaves and thick cuticle, their seeds are not covered and they are heterosporous. तो अभी अभी हमने पढ़ा था कि यहाँ पर जो मेल और फीमेल गेमेटोफाइट होते हैं वो फ्री लिविंग नहीं होते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि मेल और फीमेल गेमेटोफाइट फ्री लिविंग, जी नहीं, ऐसा नहीं है, फ्री लिविंग नहीं होते हैं। तो ये बिल्कुल इनकरेक्ट स्टेटमेंट लिखी गई है। ओके, अदर ऑप्शन भी देख लीजिए। यहाँ पर देखिए जिम्नोस्पर्म है, सबसे पहले यहाँ लिखा गया the seeds that develop post fertilization are naked not covered are naked. तो यहाँ पर जो सीड्स होते हैं वो कवर नहीं होते हैं, वो नेक्ड होते हैं, ये भी लिखा हुआ है। आगे यहाँ पर भी लिख सकते हो, देखिए in coniferous the needle like leaves, यहाँ पर नीडल लाइक लीव्स होती है, reduce the surface area, their thick cuticle and sunken stomata also help to reduce. तो यहाँ पर भी जो है वो थिक क्यूटिकल प्रेजेंट होते हैं और वो नीडल लाइक लीव्स होती है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पेज पे लिखा हुआ है The gymnosperm are heterosporous, तो इसका मतलब क्या हो गया, तो जिम्नोस्पर्म होते हैं वो हेट्रोस्पोरस होते हैं, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और ये लाइन हमने अभी डिस्कस की थी, unlike Bryophyta and Pteridophyta in gymnosperm the male and female gametophyte do not have an independent free living existence. तो यहाँ पर ऐसा फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस नहीं होता। तो ये अब हम Animal Kingdom चैप्टर के क्वेश्चन करने वाले हैं। इस चैप्टर से टोटल फोर क्वेश्चन आए हुए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following option does correctly represent the characteristic feature of phylum Annelida. यानी हमें यहाँ पर वो बताने हैं कि वो कौन से फीचर्स हैं या फिर कौन से करेक्टर हैं जो कि फाइलम एनालिडा को बिल्कुल करेक्ट रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऑप्शन दिए हुए हैं triploblastic, segmented body and bilateral symmetry, triploblastic, flattened body and acoelomatic condition, diploblastic, mostly marine and radial symmetry, triploblastic, unsegmented body and bilateral symmetry. तो जी हाँ, वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ओके, बट वहाँ पर सेगमेंटेड बॉडी होती है, अनसेगमेंटेड नहीं होती है, ओके। उसके अलावा बायलैटरल हमें सिमेट्री देखने को मिलती है। तो यहाँ पर triploblastic, segmented body and bilateral जो सिमेट्री हमारा ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट आएगा। एनालिडा के अंदर देख सकते हो they exhibit organ system level of organisation and bilateral symmetry. सबसे पहले यहाँ पे बायलैटरल सिमेट्री आ चुका है। दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, यहाँ पर ये ट्रिप्लोब्लास्टिक भी आ चुका है। मेटामेरिकली सेगमेंटेड, यहाँ पर यहाँ पे बॉडी जो है सेगमेंटेड होती है एंड सीलोमेट होती है, एसिलोमेट नहीं होती है। Their body surface is distinctly marked out into the segment और मेटामर्स। तो इसीलिए and hence the phylum named Annelida, इसको नाम भी इसीलिए एनालिडा बोलते हैं क्योंकि इसकी बॉडी में बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं, ओके। तो यहाँ पर इसीलिए हमारा आंसर साफ साफ वो प्योर फर्स्ट क्वेश्चन का ऑप्शन फर्स्ट आ जाता है। ओके, सेकंड क्वेश्चन है all vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrates, why. यानी जितने भी वर्टिब्रेट्स होते हैं वो तो कोडेट्स होते हैं बट सभी कोडेट्स वर्टिब्रेट्स नहीं होते हैं, ऐसा क्यों है? ऑप्शन देख लीजिए, ventral hollow nerve cord remains throughout there in some chordates, all chordates possess vertebral column, all chordates possess notochord throughout their life and notochord is replaced by vertebral column in adults of the some chordate. तो यहाँ पर क्योंकि कुछ एक जो कोडेट्स होते हैं उनमें जो नोटोकॉर्ड होता है वो रिप्लेस हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम में, और जो वर्टिब्रल कॉलम जिनके अंदर होता है उन्हीं को हम वर्टिब्रेट्स बोलते हैं। तो ऐसा सभी के अंदर वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता है, इसीलिए यहाँ पर जो है वो वर्टिब्रेट्स जो सभी कोडेट्स होते हैं बट सभी कोडेट जो है वो वर्टिब्रेट नहीं होते हैं। तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से ऑप्शन डी। ओके ओके तो ncert के पेज नंबर 55 पे हम देख सकते हैं इस डायग्राम के साथ में, यहाँ पर देखिए the notochord is replaced by a cartilaginous और bony vertebral column in the adult. यानी यहाँ पर जो वर्टिब्रेटा के अंदर जो मेंबर्स होते हैं, जो सब फाइलम वर्टिब्रेटा होती है, उनके अंदर जो नोटोकोड होता है वो रिप्लेस हो जाता है कार्टिलेजिनस या फिर बोनी वर्टिब्रल कॉलम के अंदर, और इसीलिए thus all the vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrate. और इसी वजह से जितने भी वर्टिब्रेट है वो कोडेट होते हैं बट सभी कोडेट जो होते हैं वो वर्टिब्रेट नहीं होते हैं। प्योर ncert यहाँ से हमारा आंसर आ जाता है। नेक्स्ट जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है वो match the following column and select the correct option है। तो यहाँ पे कॉलम में दिया एप्टेनोडाइटस, टेरोपस, टेरोफाइलम और टेरोमाइजन, यहाँ पर दिया flying fox, angel fish, lamprey और पेंगुइन। अगर आप ये गलती करते हो Animal Kingdom के अंदर कि वहाँ पर जो एग्जाम्पल है वो ब्रैकेट वाले नहीं पढ़ते हो तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो जो भी ब्रैकेट में दिया हुआ है वो दोनों आपको याद रखने पड़ेंगे किसको क्या बोलते हैं कॉमन के अंदर। तो यहाँ पर हम इसको आंसर देखते हैं। एप्टिनोडाइटस जो होता है उसको हम बोलते हैं पेंगुइन, तो हमारा जो फर्स्ट है वो चला जाएगा फोर्थ के साथ। टेरोपस को हम बोलते हैं फ्लाइंग फॉक्स, और टेरोफाइलम को हम बोलते हैं एंजल फिश, और हम टेरोमाइजन को बोलते हैं लेम्प्रे। तो अब ऐसा ऑप्शन देख लेते हैं, फर्स्ट जो है वो हमारा जाना चाहिए फोर्थ के साथ, तो ऐसे हमारे पास दो ऑप्शन है। सेकंड फर्स्ट के साथ, ऐसे हमारे पास दो ऑप्शन है अभी भी। थर्ड जो है वो जा रहा है हमारा सेकंड के साथ, तो हमारे पास यहाँ पर आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, और फोर्थ जो है वो थर्ड के साथ, तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से ऑप्शन बी। ओके, दिखा देता हूँ। सबसे पहले देखिए क्लास साइक्लोस्टोमेटा के अंदर टेरोमाइजन लेम्प्रे, टेरोमाइजन को हम लेम्प्रे बोलते हैं, यहाँ पर ये साफ साफ ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है। इसके अलावा आप एक और चीज़ याद रखना, यहाँ पर फ्लाइंग फोक्स था, और यहाँ पर देखिए फ्लाइंग फिश भी आपको याद रखना है। एक फ्लाइंग फिश होती है जो होती है एक्सोकोइटस, और एक होता है फ्लाइंग फोक्स जो टेरोपस। उसके बाद यहाँ पर ये लिखा हुआ है देखो Pterophyllum that is angel fish, Pterophyllum यहाँ पर लिखा हुआ है ना एंजल फिश। ओके, उसके बाद हम बात करें अगर एवीज के अंदर, तो एवीज के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है एप्टिनोडाइटस पेंगुइन, ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है ना एप्टिनोडाइटस पेंगुइन। ओके, और उसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है देखिए टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स, जो कि मैमल्स के अंदर आता है। तो हमारे सभी आंसर यहाँ से आसानी से आ जाते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, match the following group of organism with their respective distinct characteristics and select the correct option. तो यहाँ पे ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म यानी फाइलम दी हुई है और उनके करेक्टर्स दिए हुए हैं, तो हमें मैच द कॉलम करना है। प्लेटियलमंथीज, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकोडेटा और एवीज के दिए हुआ है। इधर लिखा हुआ है cylindrical body with no segmentation, warm blood bodies, blooded animals with direct development, bilateral symmetry with incomplete digestive system, radial symmetry with indirect development. सबसे पहले बात करते हैं प्लेटीहेलमिन्थीस। प्लेटीहेलमिन्थीस के अंदर हमें बायलेटरल सिमेट्री मिलती है, बट वहाँ पर जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो इनकम्प्लीट होता है। ओके, उसके हम बात करते हैं इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा के अंदर हमें ज़्यादातर रेडियल सिमेट्री मिलती है, लार्वा के अंदर बायलेटरल मिलती है, विद इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, ये भी बिल्कुल यहाँ पे आ जाएगा। हेमिकोडेटा की बात करें तो वहाँ पर वो सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, बट सेगमेंट वहाँ पर प्रेजेंट नहीं होते हैं। और एवीज की बात करें तो वो वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं विद डायरेक्ट डेवलपमेंट वहाँ पर होती है। तो अब ऐसा ऑप्शन देख लेते हैं, फर्स्ट जो है वो हमारा थर्ड के साथ जाना चाहिए, ऐसा केवल एक ही ऑप्शन है। सेकंड फोर्थ के साथ बिल्कुल सही है, थर्ड हमारा फर्स्ट के साथ और फोर्थ सेकंड के साथ, तो हमारा आंसर आ जाता है यहाँ से ऑप्शन डी। अब ncert से पहले यहाँ पर देखिए एवीज के अंदर लिखा हुआ है they are warm blooded animals that is homeothermous, तो ये वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। उसके अलावा डेवलपमेंट की बात करें तो यहाँ पर डायरेक्ट होती है, लिखा हुआ है देखिए they are oviparous, development is direct, तो यहाँ पर जो डेवलपमेंट होगी वो डायरेक्ट होगी और ये कैसे होंगे, वार्म ब्लडेड एनिमल्स होंगे। तो ये हमारा एवीज क्लास हो गया। उसके बाद हम आगे बात करते हैं फाइलम हेमिकोडेटा की। तो जो हेमिकोडेटा फाइलम होती है, यहाँ पर ये जो एनिमल्स होती है यहाँ पर कैसे होती है, सर्कुलर। तो यहाँ पर आप देखिए the phylum consist a small group of worm like marine animal with organ system of level organisation, they are bilateral symmetrically trimeroblast, their body is cylindrical and is composed of an anterior proboscis, collar and trunk. तो यहाँ पर जो होता है वो बॉडी होती है सिलेंड्रिकल और यहाँ पर कोई भी सेगमेंट जो होता है वो प्रेजेंट नहीं होता है, अनसेगमेंटेड यहाँ पर बॉडी होती है। ओके, क्योंकि ये पहले जो है वो किसके अंदर आती थी, कोडेट फाइलम के अंदर आती थी, बाद में इसको अलग किया गया था।
अब हम इकाइनोडर्मेटा के बारे में भी देख लेते हैं। इकाइनोडर्मेटा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सबसे पहले कि यहाँ पर रेडियल सिमेट्री होती है। देखिए the adult echinodermates are radial symmetrical. सबसे पहले यहाँ पर रेडियल सिमेट्री होगी, बट लार्वा जो होते हैं वो बायलेटरल है, तो रेडियल सिमेट्री तो होगी होगी, ये तो हमें साफ साफ लिखा हुआ है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए fertilization is usually external, development is indirect with free swimming larva. तो यहाँ पर ये रेडियल सिमेट्री होती है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है, वो किसके अंदर होती है, आपकी इकाइनोडर्मेटा के अंदर होती है। उसके बाद हम बात करें प्लेटीहेलमिन्थीज की, तो प्लेटीहेलमिन्थीज में यहाँ पर सबसे पहले हमें बात होनी चाहिए कि बायलेटरल सिमेट्री होती है। तो लिखा हुआ है देखिए प्लेटीहेलमिन्थीज को हम फ्लैट वॉर्म्स भी बोलते हैं और flat worms are bilateral symmetrical triploblastic and acoelomate with organ level of organisation. तो सबसे पहले तो ये चीज़ समझ में आ जानी चाहिए हमें कि यहाँ पर जो होती है वो क्या होती है, बायलेटरल सिमेट्रिकल होती है। अब आप कहोगे यहाँ पे इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम वाला तो नहीं लिखा हुआ है, तो आपको थोड़ा सा और पहले जाना पड़ेगा और यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में। ओके, तो यहाँ पर डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में लिखा हुआ है, देखिए for example the digestive system in Platyhelminthes. तो यहाँ पर जो डाइजेस्टिव सिस्टम है प्लेटीहेलमिन्थीज के अंदर has only a single opening to the outside of the body that serve as both mouth and anus and hence is called incomplete. तो यहाँ पर केवल एक ही ओपनिंग होती है और इसीलिए इसको हम बोलते हैं इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम प्लेटीहेलमिन्थीज के अंदर। ओके, तो ये देखिए आपको समझ में आ गया होगा कि सभी प्योर ncert से ही क्वेश्चन थे। तो ये सब कुछ था इस वीडियो के लिए, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।